क्या आप एआई में जॉब करना चाहते हैं? और अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए लाभदायक हो सकता है, क्योंकि इस वीडियो में आपको एआई के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, जैसे कि आपको कौन सा कोर्स करना है, कितनी क्वालिफिकेशन की आवश्यकता है, कहाँ पर जॉब मिलेगी और आपको सैलरी कितनी मिलेगी। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि एआई होता क्या है। एआई का मतलब Artificial intelligence है। Artificial intelligence मतलब एक ऐसा मशीनी दिमाग, एक ऐसा यंत्र जो मनुष्य के दिमाग के जैसा काम करता हो, मनुष्य के दिमाग जैसा सोच सके, मनुष्य के दिमाग जैसा पिछली घटनाओं को याद रख सके, विपरीत समय में सही गलत का डिसीजन ले सके, बिल्कुल एक मानव मस्तिष्क की तरह। तो अगर आप इस एआई यानी Artificial intelligence अपना कैरियर बनाना, तो उसके लिए आपका क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, सबसे पहले ये जान लेते हैं। आपको बता दें कि इसमें कैरियर बनाने के लिए आपका ग्रेजुएट होना बेहद ज़रूरी है और अगर आप कंप्यूटर साइंस से स्नातक कर रहे हैं या कर चुके हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए अब हम यह जान लेते हैं कि एआई में कौन-कौन से कोर्स होते हैं। एआई में कैरियर बनाने के लिए मशीन लर्निंग या पीजी प्रोग्राम कर सकते हैं, जिसमें मशीन लर्निंग सबसे एडवांस कोर्स। आप इसमें ऑनलाइन कोर्स भी कर सकते हैं। Udacity free AI online course है, जो चार महीने का कोर्स है, जिसमें मशीन लर्निंग भी सिखाए जाते हैं। इन कोर्स इसके अलावा आपको statistics, probability theory, linear algebra और पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बेसिक नॉलेज ज़रूरी है। इन कोर्सेज को करने के बाद आपको एआई फील्ड में आसानी से जॉब मिल जाएगी। चलिए अब हम यह जान लेते हैं कि आपको यह जॉब कहाँ पर मिलेगी। आपको Ai me job बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई और हैदराबाद जैसे शहरों में आसानी से मिल जाएगी। और अगर बात करें सैलरी की तो इसमें शुरुआत में पचास हजार से एक लाख तक की सैलरी मिलती है और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस होता जाएगा, सैलरी भी तेजी के साथ बढ़ती जाती है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही और जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।